सारे विद्यार्थेनूं प्यारपरी, साथ श्रीयकाल, आज जैसी पंजाबी साहितना समन्दित कुछ शोट कोश्चन करांगे पहला कोश्चन है एक लम्मी प्रेम कथा साहित दे किस काव रूप दा मुक्तत है? किस साहित दा? तो अनुपता है बेटा की जड़ी प्रेम कहाणी है उकी देच ब्यान किती जन्दि है किस साहित विच अगला कुश्चन है हुन तक पंजाबी साहित विच रचियां वारां दे परकार किन्नी तरह दिया वारा जिडिया ने पंजाबी साहित विच लिखिया गईया पिकेडियां केडिया वारा लिखिया गईया बीरसी वारा ते अध्यात्मिक वारा बीरसी वार दा एक को एक एक्जामपल है चंडी दिवार ते अध्यात्मिक वारा इच जो है गुर्णानिक देवजी दी आसा दिवार परमुख है अगला कोश्चन है कि वार विचली कटना दा समंद इतिहास विचली किसे कटना नार होना जरूरी है कि वार दे विच्च जी में चंडी दी वार दे विच्च जड़ी कटना है कि ये जरूरी है कि ओदेचे जड़ी कटना है ओदा इतिहासनाल कोई न कोई समंध हुवे नहीं अजहा नहीं हुन दा वार्दी कटना दा समंध जो है ओकी से इतिहासनाल होना जरूरी नहीं है पंजाबी सूफी कवियां दा हर्मन प्यारा पंजाबी साहित दा कावरूप केड़ा है पंजाबी सूफी कविया ने जो बहुत पसंद किता रिटन अपने पाव्यक्त करने दे लेई वो केड़ा कावरूप है वो है काफी नेक्स्ट है बारा महा दे अधार ते दो देशी महीन्या दे ना लिखू कोई वी दो देशी महीन्या दे तुसी ना लिख सकदेओ चेत ते बसाख पंजाबी साहत विच रुबाई दा प्रिवेश किस कवी राही किता गया अलोगी रुबाईया जेडिया ने ओकेड़े पोईट ने पंजाबी च लिखिया पाई वीर सिंग ने लिखिया गजल दे अंतले अते पहले शेर नो की ना दित्ता जानदा है तो अनुपता है बेटा गजल जो है ओ शेराइच लिखी जानदी है ते ओदे जड़े शेर उंदेने ओ सुतंतर उंदेने विशे पक्खों सुतंतर उंदेने कोई भी शेर जो है तुसी गजल इच्चों उठा यूज़ कर सकते हैं देन गजल पहले मतला किया है गजल दे अंतले शेयर मुक्ता किया जंद है तो यह गल्त त्यान रखना है कि अंतला शेर मुक्ता है कि जीमें असी जीवन है ना जी मरन अला टाइम आएगा उधे तो बाधसान मुक्ती प्रापत हो जाएगी ऐसी तरह जो है गजलता अंतिम शेर जो है वह मुक्ता है नेक्स्ट है पंजाबी साहित विच परवेश करनवाला पहला साहित रूप गाध है जहां पाध है पंजाबी साहित रूप परवेश करता है बहुत वारी है अपने जड़ी वीडियो ने उने चपाई चरजवी किती है तो अनुपता है बेटर नाडे की पोर्ट्री ने जो है वल्लगी पद्ध है पोर्ट्री जो है किसे भी साहित रूप इच पहला परवेश कर दी है जड़ी वार्तक है जड़ा गद है उबाद इच परवेश कर दा है पंजाबी साहित इस ते निराही देखो अधुनिक समेच सब्सक्राइब है जड़े आधक लिखनी आराम्भ हुई उदित अग्रेज़ी जड़े पहला नाटक लिखे जान देची तुछी अपने भीए दे बच्चे हो तुछी कर देवी हो शेक्स्पियर दे नाटक कि इंग्लीयर ओ थैलों ये बड़े सारे नाटक तुछी देखन कि पोईटरी दे रूप इच लिखें उन्दे ने तेट वाड़ी टीचर जो है उत्वनु व्याख्या अकरांदी है इसी दहुंदा है कि किसे भी लिट्रेचर इच चायो हिंदीदा है चायो पंजाबी है चायो अंग्रेजी है ओद इच जो है कवीता पहला प्रवेश कर दी ह है ते वार्तक जड़ी है उबादिच प्रवेश कर दी है अगला कोश्चन है कवीता दे दो तत्ता दे ना लिखो कोई भी तात जेकरत वनु सारे तात याद ने उन्हें चो तुसी कोई भी दो तात जरूरी तातो दे लिख सकदे कलपना आते बिम्ब हिंदी सायत विच ना आभी रुपांतर की है वन एक्ट प्ले हुंद है जो इक्कोचा कीच खतम हो जान दे न एक चाकीउं दिया जी में छोटा नाटक जीनु किया जन्द है उनुं इकांगी किया जन्द है अगला है अगला कुश्चन है अख्खा रही देख्या जानवाला साहित रूप आगला फोस्टर है की कहानीсол केडिया हैं मैंने केड़ा काव केड़ा रूप नहीं है इस दा अर्थ है कि उन्दे शैली दा अर्थ शैली दा अर्थ लिखन दा टंग अगला क्यों आ है वार्तक साहित दी परोडता दी कस्वट्टी केड़े गद रूप नार समन्दीत है वार्तक साहित आपले कर दो आया पर अपने जोबन ते कदों आया वार्तक साहित जदों वार्तक दे वीच निबंद लिखने अरम्भ होए उस वेले वार्तक जो है वो अपनी प्रोडता वाड़े रूपते आई अगला कुश्चन है बोधिक्ता दी परदान ता केड़े साहित रूपता मुखल अच्छन है थे उसी वार्तक प्रोड केड़े लिख सकते वार्तक नर्पता अंग्रेज ऋच ट्रेव लोग कहें जानवाले साहित रूप नो पंजाबी विच की की है जन्द है की की है जन्द है सफर नामा यात्रा साहित दा पुगोल नाल संबंध है अते पुगोलिगता केड़े साहित रूप दा मुखल अच्छण है पुगोलिगता दि गल जो है रायटर कदों कर दा है जove ओपने किसी सफर नामे दि गल जदों अपने सफर नामे नो लिखादा है ज उधे पुगोल दी तर्थी दिगल कर दा है एक लास्ट कुश्चन जीवनीयते सब्सेटला अंतर बच्चे आम तोर ते थी न ईच कोई बो तुसी लिख दे सी ना जीवनी जीवनी जो है ओन कोई होर लिखता है ते सवे जीवनी नू राइटर आप लिखता है ठीक है अगले वीक भी कोई असी थोड़े जी शोट कोश्चन करांगे ओदो तक थेंक यू